पुल्धाना की पाक जमी पे पॉल्धाना की पाक जमी पे तौन तुमारा है तानी ही हक सैलानी या सैलानी हक सैलानी जिल्हातिल एकामेवा गुलानची सैली की शाला दोनाचार 24-25 प्रवेश प्रक्रिया सुरू अधिक महिती साथी संपर्का कवरेन नुशुन्य चार अठा वन्न त्रैंग्शी एकोनिस आणी एक्केनों तीस त्रैंग्शी तीस चोवीस सेटी न्यूस वसा जन सेवेचा मी जेवा काही करतो तेवा विकासाचा प्रश्रा सनाचो मुद्ध्यावर काम करायला आणी त्यावरस राजकारन करायला आवरत 25 जल्श ठाकरे महापाली का सामलाईचे पन माला कायम प्रश्न परतोकी 25 वर्षात काय केल अस एकतरी गोष्ट सांगावी जा काही गोष्टी आहे त्या नैचरलि होनस राजकारणा ताल्या पसून मिईवशा अने गोष्टी सामुस चोपतो राजकारना सर्वा जसत सयम असायला लगतो हा नियम मी तंतो तंत पालतालो ही गोष्ट मी पंत प्रदा नरेंद्र मोदी यांचा कड़ू शिकलो है असा देवंद्र फडण विस्माणाले कदी विरोधक्तर कदी आप्टी लोकाहिशिवा देत असतात पन वेल बदलत असते तसतर आमी काई रुशिमूनी नहीं है कदी-कदी उत्तर द्याव पड़ राजकारनात उत्तर देनेची योग्ये वेल साधावी लगते तेवास लोक तुमचे अइत्तात माला कोरी राजनीती करता एतनाई हामाजा स्वभव नाई आणी हेमी कदी करना रही नाई में जवा काही करतो तेवा विकास अचे प्रशासना चे मुद्धा वर काम करायला आणी तेवर अस राजकारन करायला आवरत अस सही देवेंदर अफड़नावी स्यानी मंटले एक घंटे का भी देदे आप एक गटे तक आपके जो प्रोजेक्स है जो आपने शुरू किये है और मॉनिटर कर रहे हैं आप एक गंटे तक बात कर सकते हैं आप बोलते हैं कि यह प्रोजेक्ट मेरे बेबीज है फिर भी सर कुछ आपके क्रिटिक्स है जो चीजे बोलते हैं अलग-अलग रूमर्स पहलाते हैं कि देवेंद्र जी का पार्टी पे इतना होल नहीं रहा है या आपके कास्ट के उपर कुछ बोलते हैं या फिर और कोई रूमर सेला देते हैं कि आप लोग सबाज जाएंगे सम्तिंग सम्तिंग कोई भी कुछ भी एवरीडे नियू रूमर लेकिन फिर भी बिस्पाइट दो कंटिनुएस रूमर्स जो महराश्या के पॉलिटिशन से उन मैं देखिए पहले तो हमेशाय कहता हूँ कि मुझे कोरी राजनिती आते लिए मैंने कभी जिल्दग में कोरी राजनिती नहीं की कि क्युक्कि हमारे लिए तो राजनिती यह हमेशा सामाजिक आर्थिक परिवर्तन का एक उपकरण है're हमने हमेशा इस आइडियोलोजी को माना है कि हम सोश्यो एकोनोमिक चेंज ये पॉलिटिक्स को एज एपरेटस यूज करके ला सकते है इसलिए आपने हमेशा देखा होगा मैं भाशन भी जब करता हूँ तो 80% मेरा भाशन ये डेवलपमेंट के ऊपर सोश्यो एकोनोमिक चें कि अगर हमको हमारे देश को हमारे राज्य को बदलना है तो हमको फोकस डिवलपमेंट पर रखना पड़ेगा राजनीती तो होती रहती है सवाल जवाब होते है आरोप प्रत्यारोप होते है वो एक पार्ट है लेकिन अगर हम गवर्णस को छोड़कर केवल एक दूसरे के पर आरोप करने में लग जाए लग मैं कई बार सवाल पूछता हूं अपने आप से भी पूछता हूं कि 25 सालों तक उद्धो जी ने शिवसेना ने मुंबई पर राच किया और उसमें से मेजर कालखंड ऐसा है कि जिसमें मुंबई महानगरपाली का स्वेम उद्धो जी दे नहीं कर पाए एक भी नहीं बताता है वो जो बाते कहते हैं वो तो मैं हमेशा कहता हूं कि यह बातों में तो इसके लिए कोई नो ब्रेनर बाते जो बते बाते आज मुंबई में उनके कारेकाल में हुई है हमारे प्रमोच जी हमेशा यह कहते थे कि जब लड़का बड़ा ह होता है 17 साल का होता है तो उसको मुच्छे आती है उसके लिए माबापनी कोई उसमें करतुरत हो नहीं है वो तो नैचरल ही आती है ऐसा एक नैचरल डेवलप्मेंट को अगर हम छोड़ दे तो मुंबई में उद्धो जी ने कोई ट्रांसफर्मेशन किया है इसी एक चीज़ भी वो नहीं बता सकती है जबकि केवल पात साल में मुख्यमंत्री था और भारती जनता पारटी की सरकार थी तो मैं ऐसी कई चीज़ें आपको दिखा सकता हूँ आप देख रहे हैं अभी कोस्टल रोड आपने देखा है लिए मु जिस समय मैं राजनिती में आया तो उस समय एक मंत्र मुझे मिला और वो मंत्र है पेशन्स इस वर्जू राजनिती में पेशन्स होना इससे बड़ा गुण हो ही नहीं सकता और मैंने प्रधान मंत्री जी से यह सिखा प्रधान मंत्री जी जो कहते हैं कि मैं गाली पूरूफ लेकिन दो हजार दो से दो हजार तेरा तक चाहे वो मिडिया रहे चाहे वो अपोजिशन रहे सुबह से लेकर शाम तक उस समय के मुख्यमंत्री नरेंदर मोदी जी को गालिया देते थे और ऐसी ऐसी गालिया दिये है ऐसे ऐसे शब्द उनके लिए इस्तमाल हुए है कि जीसका हम वरनन भी नहीं कर सकते हैं लेकिन उनका पेशन देखिए कि ये 11 साल पलेट कर एक जवाब भी उन्होंने ने दिया एक जवाब भी और ये सारी चर्चा को उन्होंने अपने कर्स्ट्रिम मिडिया का उपयोग किये बिना पूरे देश में ये इमेज तयार करके दिखाई कि भारत को जिस नेतरुत्व की आवशकता है वो नेतरुत्व गुजरात के मुख्यमंत्री में दिखता है और उसको भारत में लाना चाहिए ये उन्होंने करके दिखाया तो मुझे लगता है कि ये जो पेशन्स उन्में है शायर उतना मुझे में नहीं होगा लेकिन मैंने भी जीवन में यही सीखा है और इसलिए हमले होते हैं लोग पत्थर फेकते हैं लोग गालिया देते हैं कई बार ऐसा भी मैंने देखा है कि अपने भी गालिया देते हैं लेकिन ये सारी चीज़े वक्त के साथ समाप्त हो जाती है। इसलिए हम लोगोंने बहुत पेशन्स रखने की आवशकता है। वो मैं रखता हूँ, हाला कि ultimately कोई हम लोग रूशी मुनियों की श्रेडी में तो नहीं है। कोई वैराग्य तो हमने लिया नहीं है। कभी-कभी you have to give back, मतलग हम लोग कभी-कभी वापिस देना पड़ता है। तो दे भी देते हैं, पर overall मेरा जो सभाव है, यह बहुत पेशन्स सभाव है। और दिखिए, एक और मंतर राजमीति का है। कभी-कभी राजमीति में आपको जवाब देना भी पड़ता है। लेकिन जवाब देने का मौका कौन सा ही आपको सबजना चाहिए। टाइमिंग इस एवरिटें। गलत मौके पर जवाब देंगे तो आपका जवाब सुनाने जाएगा। जब अपना मौका हो तो जवाब दे दो दुनिया सुनेगे। थैंक यू सर्थ, थैंक यू पर यू ताइम, थैंक यू वेरी मच्छ थैंक यू सुपर्ण।